नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं Abhisar Sharma. किसानों को तुम गोलियां मारते हो, उन्हें बदनाम करते हो, उन्हें खालिस्तानी आतंकवादी बताते हो, और जब युवा जो बेरोजगार है सड़क पर उतरता है तो उसे दौड़ा दौड़ा के इस तरह से भगाते हो। और अब AgniveerYojana के नाम पर जितनी बड़ी नाइंसाफी इस वक्त देश के युवाओं के साथ की जा रही है ना, उसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आजाद हैं तेरे।
Congress ने, मुख्य विपक्षी दल Congress ने इस मुद्दे को उठाया है। पार्टी के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को एक खत लिखा है। सरल शब्दों में कहा जाए दोस्तों, दो हज़ार उन्नीस में जिन लोगों ने सेना की परीक्षा दी थी उनमें से करीब दो लाख युवाओं का सेना में चयन हो गया था, सिलेक्शन हो गया था। वो लोग इंतजार कर रहे थे कि कब उन्हें ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा, मगर ऐसा होता नहीं, उनका इंतजार कभी खत्म नहीं होता। फिर सरकार लेकर आ जाती है AgniveerYojana. वो AgniveerYojana जिसमें पुराने जमाने की तरह आपको सेना में काम करने के तमाम फायदे, बेनिफिट्स, पेंशन नहीं मिलते। आज Congress ये मुद्दा उठा रही है दोस्तों। किस तरह से मुद्दा उठाया गया है ये कुछ देर बाद, मगर सबसे पहले मैं आपको उत्तर प्रदेश का एक नजारा दिखाना चाहता हूं दोस्तों। ये देखिए किस तरह से युवाओं का गिरेबान पुलिस पकड़ रही है और बाकायदा उनका कॉलर पकड़कर उन्हें घसीट कर ले जाया जा रहा है। उनके मोबाइल फोन्स को भी जब्त किया गया है, ऐसा दावा किया जा रहा है इस ट्वीट के अंतर्गत। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, ये लोग मैदान में उतरे हैं क्योंकि पेपर लीक हो गया था, फ्रस्ट्रेटेड हैं, तैयारी की थी इन्होंने। पहले तो भाजपा सरकार ने मानने से ही मना कर दिया और अब भी उनके साथ ज्यादती जारी है। अखिलेश यादव ने इस ट्वीट में इस वीडियो को पोस्ट किया है जिसमें आप देख सकते हैं पुलिस किस तरह से युवा के पीछे दौड़ रही है। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, यह भर्ती को लेकर व्यायाम नहीं हो रहा है, एक्सरसाइज नहीं हो रहा है, मगर इस तरह से पुलिस उन्हें दौड़ा दौड़ा कर पीट रही है। मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, युवाओं के साथ इतनी बड़ी ज्यादती क्यों? आप में से जो लोग नहीं जानते हैं दोस्तों, आर ओ ए आर ओ की क्या परीक्षा है, आपकी स्क्रीन पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी UP पी एस सी हर साल समीक्षा अधिकारी यानी आर ओ और सहायक समीक्षा अधिकारी यानी ए आर ओ के पदों पर बहाली करती है। इसके तहत जिन उम्मीदवारों को यह नौकरी मिलती है उन्हें सैलरी के साथ कई तरह की सुविधाएं दी जाती हैं।
कितनी मेहनत के साथ ये लोग तैयारी करते हैं और फिर क्या होता है दोस्तों, पेपर लीक हो जाता है। हुँ? और कितनी आसानी के साथ पेपर लीक हो जाता है। गिरफ्तारियां की गई हैं, मगर बड़ा सवाल ये, जब ये मामला सामने आया था तब तो भाजपा में जो उप मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, वो तो मामले को मानने को ही नहीं तैयार थे। आज भी वो युवा मैदान में है। आपने UP पुलिस भर्ती की परीक्षा को मुलतवी कर दिया हो, मगर मैं समझना चाहता हूं, थोड़ी तो संवेदना दिखाइए। इस तरह से पुलिस बर्ताव करेगी उन युवाओं के साथ? क्या आप उन्हें गुंडे मानेंगे? बताइए। मुझे इस बात पर हैरत नहीं होगी दोस्तों कि जो लोग इस वक्त प्रदर्शन कर रहे हैं ना, उनके परीक्षा देने पर रोक लगा दी जाए, यह कहते हुए कि क्या ये लोग कल को जाकर आर ओ ए आर ओ बनेंगे या पुलिस में भर्ती करेंगे जो आंदोलन कर रहे हैं। उनका फ्रस्ट्रेशन, उनका डेस्परेशन आपको नहीं दिखाई दे रहा है, मगर आप सिर्फ उनका कॉलर पकड़कर उन्हें घसीट सकते हैं। चार किसान, चार किसानों की मौत हो जाती है शंभू बॉर्डर पर, एक के सिर पर गोली लगती है, पुलिस से कोई जवाबदेही नहीं तय की जाती है, उनसे कोई सवाल नहीं किया जाता है। पुलिस अब भी भ्रमित कर रही है, मगर कोई जवाबदेही नहीं। चाहे बेरोजगार युवा हो या किसान, आखिर भारतीय जनता पार्टी सरकार उनके प्रति संवेदना व्यक्त क्यों नहीं करती, संवेदनशील क्यों नहीं है? ये सवाल तो पूछा जाएगा ना। और अब AgniveerYojana के नाम पर युवाओं के साथ जो ज्यादती हो रही है दोस्तों, Congress के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह लंबा चौड़ा खत लिखा है जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। उन्होंने क्या क्या मुद्दे उठाए हैं, एक एक करके आपकी स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों। मल्लिकार्जुन खड़गे कहते हैं दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बाईस के बीच सरकार ने दो लाख युवाओं को सेना भर्ती के लिए चयनित किया था, सेलेक्ट किया था। वे ज्वाइनिंग लेटर का इंतजार कर रहे थे, तभी सरकार ने इकतीस मई दो हज़ार बाईस को अग्निपथ स्कीम लाकर देश सेवा का उनका सपना तोड़ दिया। अब वो बेरोजगारी, हताशा और निराशा के कारण आत्महत्या करने को मजबूर हैं। सरकार ने इन युवाओं के साथ अन्याय किया है। RahulGandhi के साथ यही युवा मिलने आए थे दोस्तों। RahulGandhi ने उनसे संवाद किया था। राहुल ने उस वक्त मुलाकात में उनसे क्या कहा था, आइए सुनते हैं दोस्तों।
मेरे पास सौ दो सौ युवा आए, मेरे साथ बैठे और रोने लगे, मतलब आंसू निकलने लगे। मैंने पूछा आप रो क्यों रहे हो? मुझे कहते हैं राहुल जी हमने पांच साल सेना में जाने की प्रैक्टिस की, रनिंग की, वर्जिश की, हमें सेना में एक्सेप्ट कर लिया गया, हमारा जो सपना था उसको पूरा कर दिया, और फिर तीन साल बाद हमें कहते हैं तुम्हें सेना में नहीं लिया जाएगा क्योंकि अब अग्निवीर लागू हो गया है, ना तुम इधर के ना तुम उधर के। एक लाख पचास हजार युवाओं को पहले आर्मी में लिया और फिर आर्मी से निकाल दिया, और आज एक लाख पचास हजार युवा भटक रहे हैं, जंतर मंतर में बैठे हैं क्योंकि उनके हाथों से सरकार ने रोजगार छीना। और मैंने उनसे कहा है कि Congress पार्टी उनके साथ खड़े होकर उनको न्याय दिलवाएगी और उनका जो हक बनता है उनके हवाले उसको करेगी।
Congress कह रही है कि अगर वो सत्ता में आती है तो वो AgniveerYojana को हटा देगी। क्या कह रहे हैं मल्लिकार्जुन खड़गे आपके स्क्रीन पर? अगर वो सत्ता में आती है तो उस योजना को निरस्त कर पुरानी भर्ती प्रक्रिया को बहाल करेगी। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखकर आग्रह किया कि उन करीब दो लाख नौजवानों के साथ न्याय किया जाए जिनका चयन सेना की नियमित सेवा में होने के बावजूद उनकी भर्ती नहीं की गई थी। उन्होंने दावा किया कि सरकार द्वारा इनकी भर्ती रोककर अग्निपथ योजना लाई गई, जिसके कारण इन युवाओं को पीड़ा झेलनी पड़ रही है। आगे क्या कहते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे? अग्निपथ योजना सैनिकों के समानांतर कैडर बनाकर हमारे जवानों के बीच भेदभाव पैदा करने वाली है। चार साल की सेवा के बाद अधिकतर अग्निवीरों को नौकरी ढूंढने के लिए छोड़ दिया जाएगा। इसके बारे में कुछ लोगों का तर्क है कि इससे सामाजिक स्थिरता प्रभावित हो सकती है। Congress कह रही है कि चाहे किसान हो चाहे युवा, भाजपा सरकार ने दोनों के साथ नाइंसाफी की है। क्या कह रहे हैं पवन खेरा, आइए सुनते हैं।
तो आपने सुना कि कैसे जवान और किसान दोनों के साथ जो शोषण दोनों का हो रहा है। इन्हीं किसानों के परिवारों के बच्चे हमारी फौज में जवान बनते हैं और दोनों की जो स्थिति है आपको जंतर मंतर पे भी दिख रही है, सड़कों पर दिख रही है, Delhi की सीमाओं पर दिख रही है। इसी कड़ी में युवा न्याय के लिए जो कदम राहुल जी ने उठाया, खड़गे साहब ने उठाया, वो अभी हमने आपके साथ साझा किया।
मगर आज मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। ये तमाम मुद्दे आपके सामने हैं दोस्तों, मगर क्या आप इसकी गूंज किसी भी गोदी मीडिया में सुनते हैं? कहीं नहीं। मैं आपको मिसाल देना चाहता हूं दोस्तों किस तरह के कार्यक्रम किए जा रहे हैं। अगर आप इन स्क्रीनशॉट्स को पढ़ेंगे गोदी मीडिया में तो इसका मकसद सिर्फ एक है, वो RahulGandhi या वो अखिलेश यादव या वो तेजस्वी यादव जो इन मुद्दों को उठा रहे हैं उन्हें बदनाम किया जाए, उन्हें निशाने पर लिया जाए। सारे जो गोदी मीडिया के शोज हैं उसका मकसद सिर्फ एक है, विपक्ष पर निशाना साधा जाए। क्यों साधा जाए? क्योंकि वो AgniveerYojana के नाम पर जिन युवाओं के साथ नाइंसाफी हुई है उस मुद्दे को उठा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो किसानों के साथ खड़े हैं। इस बात को समझना मुश्किल नहीं है, मगर मेरा आज सवाल इस देश की जनता के साथ है, उन आंदोलन करने वाले युवाओं के साथ है। आज आपके सामने ये चुनौती है, मगर आखिर क्या हो जाता है कि जब वोट देने की बारी आती है तब आप वोट धर्म के आधार पर देते हैं, जाति के आधार पर देते हैं। क्या वजह है कि उस वक्त मुद्दे जो हैं वो बौने हो जाते हैं? मैं ये नहीं कहता हूं कि आप किस पॉलिटिकल पार्टी को वोट दीजिए, हर पॉलिटिकल पार्टी में अच्छे उम्मीदवार हो सकते हैं, मगर आखिर क्या हो जाता है कि जब वोट देने की बारी आती है तब हिंदू खतरे में आ जाता है। हुँ? तब आप ये नहीं देखते हैं कि एक खास पॉलिटिकल पार्टी है जो अराजकता मचाने की कोशिश कर रही है, जो आपकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ कर रही है, मगर आपके लिए वो कोई मायने नहीं रखता क्योंकि आप भी उन भावनाओं में बह जाते हैं। आप भूल जाते हैं कि आप पर किस तरह से लाठियां भांजी गई थी। आप भूल जाते हैं कि किसानों पर किस तरह से गोलियां चलाई गई थी। आप भूल जाते हैं कि जब कोरोना की पहली और दूसरी लहर हुई थी तब किस तरह से गंगा के तट पर लाशों को दफनाया गया था। तब अस्पतालों में ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं मिल रहे थे। मगर हां, जब वोट देने की बारी आती है तब हिंदू खतरे में आ जाता है। मैं आपसे बार बार कहता हूं दोस्तों, हिंदू खतरे में नहीं है और ना मुगल हम पर राज करेंगे। खतरे में वो राजनेता हैं जो इस तरह के तर्कों का इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं। यह है मुंबई के मीरा रोड में भाजपा के विवादास्पद विधायक टी राजा सिंह का जुलूस। यह वो राजा सिंह है जो भड़काऊ बयान देते हैं। यह वो राजा सिंह है जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त तेवर अपनाए। यह वो राजा सिंह है जिस पर खुद Maharashtra सरकार ने एक दो जगहों पर सभाएं आयोजित करने को लेकर पाबंदी लगाई थी। मगर राजा सिंह को देखिए, खुलेआम मुंबई के मीरा रोड में रैली निकाल रहा है, भड़काऊ बयान दे रहा है। यह व्यक्ति मंच पर खड़े होकर मां बहन की गालियां बकता है। दोस्तों, क्या यह भाजपा का चाल चरित्र चेहरा है? क्या आप ये हालत करेंगे मेरे मुंबई, मेरे Maharashtra की? वो Maharashtra जो इस देश की आर्थिक नब्ज है, उसे आखिर भारतीय जनता पार्टी सरकार अराजकता की तरफ क्यों ढकेल रही है? क्यों राजा सिंह जैसे लोगों को जगह मिलती है इस तरह की सभाएं करने की? क्या क्या वजह है आप बताइए? जवाब बहुत आसान है दोस्तों, ताकि आप नौकरी को लेकर अपने मुद्दे ना उठा सके, ताकि किसान अपने मुद्दों के साथ Delhi की तरफ कूच ना कर सके। क्योंकि जब इस तरह से राजनेता आपके बीच में आके भड़काऊ बयानबाजी करते हैं तब आपको ऐसा लगता है कि मेरा धर्म खतरे में है, तब आप असली मुद्दों को भूल जाते हैं। यही वजह है कि भाजपा राजा सिंह जैसे लोगों को उतारती है। आपको जिसे भी मैदान में उतारना है उतारिए, मुद्दा वो नहीं है। मुद्दा यह है कि ऐसे लोगों को उतारने से आप समाज में एक अराजकता, एक अशांति पैदा कर रहे हैं और उससे हमें बचना चाहिए, क्योंकि ये समाज हम सबका है। हम सब जो अलग अलग धर्म से हैं, इस समाज में हम जब रहते हैं तो हम अकेले नहीं रहते हैं। हमारे बुजुर्ग मां बाप हमारे साथ हैं, हमारे बच्चे हैं जो स्कूल्स जाते हैं। मैं समझना चाहता हूं कि क्या हम एक ऐसे समाज को बढ़ावा देना चाहते हैं जहां हमारे बुजुर्ग मां बाप बाहर चले जाते हैं और हमें लगातार डर लगा रहता है कि वो वापस आएंगे या नहीं आएंगे।
ऐसी अराजकता, ऐसी अशांति आखिर हम क्यों पैदा करना चाहते हैं? मेरी इस बात पर गौर कीजिएगा। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।